आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फ़ोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone तो क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि एक कैनन है, यानी तोप है, जिसको हमने एक रेलवे वैगन के ऊपर रखा गया है, रखा है। तो ये कोई रेलवे वैगन है, ये एक ट्रैक पे है, ये ट्रैक है, उस पर ये रेलवे वैगन है, उसके ऊपर हमने ये तोप रख दी है, कैनन रख दी है, और कैनन के कुछ projectiles रखे हुए हैं, यानी तोप के गोले भी रखे हुए हैं। तो हमसे बोला गया है कि इस पूरे सिस्टम का, ये वैगन प्लस कैनन प्लस ये projectiles, इन सब का मास मिला के हमें गिवन है कितना, 2000 kg। और हमसे बोला गया है कि जो एक एक जो गोला होता है, एक एक जो projectile है, हर एक का मास 25 kg है। और नेक्स्ट हमसे बोला गया है कि जब कैनन चलाई जाती है, जब व्हेन कैनन इज फायर्ड, वो एग्जैक्टली हॉरिजॉन्टली फायर की जाती है, मतलब हॉरिजॉन्टली फायर कर रहे हैं, और जो उससे projectiles यानी तोप के गोले जो निकलते हैं कैनन से, उनकी स्पीड होती है 1000 metre per second with respect to cannon. यानी अगर कोई आदमी इस वैगन पे खड़े होके तोप को चलाएगा तो तोप का गोला उसको 1000 मीटर पर सेकेंड से निकलता हुआ दिखेगा। अब क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि स्पीड क्या होगी कैनन की फर्स्ट शॉट के बाद, मतलब पहला गोला जब छोड़ा उसके बाद कैनन किस स्पीड से, ये वैगन किस स्पीड से चलेगी, और सेकंड पार्ट में पूछा है कि थर्ड शॉट के बाद किस स्पीड से चलेगी। तो बेसिकली जो क्वेश्चन है वो है मोमेंटम कंजर्वेशन पे, क्योंकि पूरे सिस्टम पे हमारी जो नेट एक्सटर्नल फोर्स है वो जीरो होगी, तो हमारा मोमेंटम कंजर्व होएगा। तो अभी हमें ध्यान देना है मोमेंटम कंजर्वेशन कंजर्व करने पे। मोमेंटम कंजर्व हमें करने करते टाइम इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा ध्यान देना है कि हमारा जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, हम सारी वेलोसिटीज़ एक ही फ्रेम ऑफ रेफरेंस में लिखें। तो हम ग्राउंड के फ्रेम में लिखते हैं। ग्राउंड के फ्रेम में मान लीजिए वैगन की वेलोसिटी है वी डब्ल्यू, और वी डब्ल्यू और ये projectile से जो निकलेंगे उनकी वेलोसिटी मान लीजिए वी पी। तो अब देखते हैं इनिशियल वेलोसिटी क्या थी हमारी, यानी वी डब्ल्यू ज़ीरो बी। अच्छा, यहाँ पे मैं लिखूंगा आयत इंडेक्स, मतलब ज़ीरो मतलब एक भी projectile फायर नहीं हुआ है, वन मतलब एक, एक कैनन हमने शॉट कर दी, टू मतलब हमने दो कैनन शॉट कर दी, तो उसके बाद क्या वेलोसिटी है ग्राउंड के रिस्पेक्ट में। तो हमारी इनिशियल वेलोसिटी क्या थी वैगन की, ज़ीरो, और इनिशियल वेलोसिटी हमारी projectile भी की भी क्या थी, ज़ीरो। अब हमने एक वैग, एक शॉट फायर किया, तो उसके बाद हमारे पार्टिकल की वेलोसिटी जो आई projectile की विद रिस्पेक्ट टू वैगन, वो क्या आई, 1000 मीटर पर सेकेंड।
और हमारी ये जो होगी वी वन डब्ल्यू वो अभी हमें फाइंड करने को बोला है फ़र्स्ट क्वेश्चन में। तो हम क्या करेंगे? मोमेंटम कंजर्व करेंगे ग्राउंड फ्रेम में। तो ग्राउंड फ्रेम में वी पी जो हो जाएगी, वो होगी थाउज़ेंड प्लस वी डब्ल्यू तो अब अगर हम मोमेंटम कंजर्वेशन की इक्वेशन लिखें तो वो क्या होगा कि इनिशियली हमारा टोटल मोमेंटम था ज़ीरो क्योंकि कुछ भी मूव नहीं कर रहा था। तो इनिशियल हमारा मोमेंटम हो गया ज़ीरो फाइनली हमारा मोमेंटम हमने बोला कि जो वैगन है वो इस डायरेक्शन में जाएगी और projectiles इस डायरेक्शन में जाएँगे। तो वैगन का मोमेंटम हो जाएगा कितना? उसका मास टू थाउज़ेंड माइनस क्योंकि हमने एक projectile निकाल दिया है तो माइनस ट्वेंटी फाइव इंटू उसकी वेलोसिटी और ये सब हम लिख रहे हैं ग्राउंड फ्रेम में तो delta P equal to zero हम कर रहे हैं ग्राउंड फ्रेम में, ये हम इधर कर रहे हैं। तो two thousand minus twenty five ये मास हो गया हमारी वैगन का शूट करने के बाद इंटू इसकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी? वी डब्ल्यू ये होगी नेगेटिव डायरेक्शन में प्लस हमारा projectile के मास 25 इंटू projectile की वेलोसिटी वी पी अब यहाँ पे हम रखेंगे ये सारी वैल्यूज़ तो ये हो जाएगा one nine seven five V W one plus twenty five into thousand और वी डब्ल्यू नोट जो है हमारा इनिशियल वेलोसिटी वो थी हमारी ज़ीरो तो प्लस ज़ीरो यहाँ से हो गया one nine seven five V W one equal to twenty five thousand तो यहाँ से हमारा वी डब्ल्यू वन निकल के आ जाएगा twelve point six five metre per second. तो स्पीड ऑफ़ कैनन हमारी फ़र्स्ट शॉट के बाद हो जाएगी twelve point six five metre per second. अब हमसे पूछा गया है थर्ड शॉट के लिए तो उसके लिए हम पहले देखते हैं सेकंड शॉट में क्या होगा। तो सेकंड शॉट में हमारा जो वी डब्ल्यू वन है वो हमें पता चल गया twelve point six five metre per second. अब इन, इनिशियल मोमेंटम की बात करें, सेकंड शॉट में इनिशियल मोमेंटम क्या होगा? फ़र्स्ट शॉट के बाद जो मोमेंटम है वो। अब जो हमने एक शॉट फायर कर दिया, अब उसको तो हम भूल जाएँगे। हमारा सिस्टम है सिर्फ़ वैगन और जो टोटल शॉट्स उस पर रखे हुए हैं, हम सिर्फ़ इस सिस्टम को मोमेंटम कंजर्व करेंगे और ये जो हमने शॉट फायर कर दिया इसको हम नेग्लेक्ट कर देंगे। <clears throat> तो मोमेंटम कंजर्व करते हैं।
अच्छा मोमेंटम कंजर्व करने से पहले हमें ये देखना चाहिए कि जो वीपी है, वो अब भी यही रहेगा। वीपी हमेशा यही रहेगा, छोटा सा चेंज होगा क्या? Thousand plus V W one हो जाएगा। यानी शॉट फायर करने से पहले जो भी वेलोसिटी थी वो यहाँ पे आएगी। तो अब मोमेंटम कंजर्व करें। इनिशियली हमारा मोमेंटम क्या था? सिर्फ़ ये वैगन नेगेटिव डायरेक्शन में मूव कर रही थी। तो 1975 into V W one initial हमारा मोमेंटम सिर्फ़ यही था। फाइनली हमारा मोमेंटम क्या होगा कि ये वैगन कुछ वी डब्ल्यू टू से मूव करेगी। V W two negative direction में और इसका मास क्या हो जाएगा? 1950 क्योंकि हमने एक और 25 kg का projectile निकाल दिया। और उस 25 kg के projectile की कुछ वेलोसिटी होगी, वो होगी VP और VP की वैल्यू है 1000 plus V W one into projectile का मास। अब यहाँ से हम सोल्व करेंगे तो हमें मिलेगा वी डब्ल्यू टू तो minus one nine seven five V W one is equal to minus one nine five zero V W two. अच्छा ये टू भी एक टू स्क्वायर नहीं है ये। ये वेरिएबल ही है वी डब्ल्यू टू पावर नहीं है ये two. Plus twenty five thousand plus V W oh sorry twenty five V W one. तो इसको हम इधर ले आते हैं, इसको इधर ले जाते हैं। तो ये हो जाएगा one nine five zero V W two is equal to two thousand V W one.
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक। दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।